हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मेथी मुठिया। मेथी से बनने वाली रेसिपी है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बनाना भी इजी है और अभी ठंड के दिन में मेथी बहुत ही ज़्यादा फ्रेश आता है तो आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। पता है आज हम इस मज़ेदार से नाश्ते को किस चीज़ से बनाएंगे? मेथी से। उसके लिए क्या करना है, एक बंडल मेथी लेना है। मेथी को अच्छी तरह से धो के बारीक काट लेना है, जितना बारीक हो सके उतना बारीक काटना है। दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक बर्तन लेंगे, उसमें 1 कप गेहूं का आटा लेंगे। नॉर्मल जो हम लोग रोटी बनाते हैं ना फल का, वही आटा है। अब साथ में ही क्या करेंगे, जितना आप आटा लेंगे ना उसका आधा आपको लेना है बेसन। तो आप क्या करेंगे, 1 चम्मच डाल देंगे देसी घी। देसी घी से ये रेसिपी बहुत ही अच्छा बनता है। यदि नहीं है तो आप तेल भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, तीखी वाली इसीलिए मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच कुटा हुआ खड़ा धनिया। हल्का सा आप दरदरा मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं या फिर आ, हल्का सा कूट के भी ले सकते हैं। अब साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच सौंफ। सौंफ भी हल्का सा हमने कूट लिया है। अब एक चौथाई चम्मच डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन से हल्का सा टेस्ट आता है। और 1 चम्मच तिल डालना है। यदि आपके पास तिल नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, बिना तिल का भी बना सकते हैं। और 1 चम्मच डालना है अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को दरदरा हमने कूट के लिया है। कूट के लेने से क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर आता है, अच्छा लगता है टेस्ट। जब मुंह में आता है ना तो बाइट में अच्छा आता है। अब क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। हल्का हल्का हाथ से इस तरह से रब करते जाएं तो सभी चीज़ आटे के अंदर मिक्स हो जाएगा। तो देखिए अभी ये मिक्स हो गया है। तो अब इस नाश्ते को फुला फुला बनाने के लिए क्या करेंगे, चुटकी से एक चुटकी खाने का सोडा डाल देंगे। खाने का सोडा डालने से क्या होता है कि बहुत अच्छा बनता है। अब जो मेथी हमने काट के रखा है उस मेथी को डाल देंगे। डाल के अच्छे से मिक्स करना है। अभी पानी नहीं डालना है, पहले मिक्स सभी चीज़ हो जाएगा ना तब फिर पानी डालें तो पता चलेगा कि कितना इसमें पानी लगा है। अब थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के मीडियम डो लगा लेना है, बहुत सख्त भी नहीं रखना है, गीला भी नहीं रखना है। हो सके तो थोड़ा सा सख्त रहेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यदि गीला हो जाएगा तो फिर आटा डालना पड़ेगा। मसल मसल के मिक्स करने में 2 मिनट का टाइम लगता है, लेकिन अच्छी तरह से एकदम डो के फॉर्म में ये आ जाता है। तो देखिए अब डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ देना है, 10 मिनट के लिए। अब 10 मिनट हो गया है, आटा पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे छोटे-छोटे साइज़ की लोइयाँ बनाएंगे।
जैसे इतना बड़ा है ना, उसको चार भाग में कट कर लेंगे, इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेना है। अब एक लोई को लेंगे, लोई को इस तरह से हल्का हल्का रोल कर देंगे। बस इसी तरह से चारों लोई को रोल कर देना है। तो देखिए हमने सभी को रोल करके रेडी कर लिया, एक साइज़ का बना है, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो अब इसे हम स्टीम में पकाएंगे। उसके लिए क्या करना है, कोई एक जाली वाली प्लेट लेंगे, जाली वाली प्लेट के ऊपर इस तरह से रख देंगे। जो प्लेट है आपके पास वो रख लें, यदि प्लेट ये नहीं है तो छन्नी होगा तो छन्नी में भी रख के स्टीम दे सकते हैं। तो स्टीम देने का तरीका है कि कढ़ाई में पानी गर्म करें, जब पानी गर्म हो जाएगा स्टैंड डाल के इसे प्लेट को रख देना है और ढक के दस मिनट के लिए छोड़ देना है। दस मिनट में ये अच्छी तरह से पूरा पक जाएगा। दस मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। तो देखिए पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद एकदम साइज़ इसका डबल हो गया है। जो हमने खाने का सोडा डाला था ना, उसे बहुत ही अच्छी तरह से एकदम फ्लफ़ी हुआ है। तो अब ठंडा होने के लिए हमने छोड़ दिया था, ठंडा हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे कट कर लेंगे अपने मनपसंद शेप में और साइज़ में। बस एक एक इंची की दूरी में इस तरह से कट कर लेना है। मैं अभी एक पीस आपको कट करके दिखा रही हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से अंदर एकदम जाली बना है। तो हमने सभी को कट कर लिया। आप चाहें तो इसे सिंपल तरीके से तेल और सरसों में फ्राई करके भी खा सकते हैं या फिर इसे डीप फ्राई, जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो आज मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। डीप फ्राई करने का तरीका है कि जब कढ़ाई में तेल डालें, तेल गर्म हो जाएगा तो आधा डाल दें, जितना तेल आप डालें हैं कढ़ाई में उस हिसाब से, और गैस का फ्लेम हाई रखें। हाई फ्लेम में ही गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। स्टार्टिंग में हाई फ्लेम रखें, फिर लो कर दें। लो फ्लेम में इसे पलट पलट के फ्राई करेंगे कि पूरे अच्छे से एकदम क्रिस्पी हो जाए। अब पूरा एकदम गोल्डन कलर का हो गया है, क्रिस्पी भी हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब ये सारा मेथी का मुठिया बनके रेडी हो गया है। खाने में एकदम टेस्टी लगता है। आप इसे दाल या फिर आलू की सब्जी किसी के साथ भी खा सकते हैं। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम नरम। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।